हिंदू धर्म में भगवान गनेश को समर्पित गनेश चतूर्थी के पर्व का खास महत्व है माना चाता है कि जिन लोगों की उपर गनेश भगवान की विशेश क्रीपा रहती है उन्हें जीवन में कभी भी किसी तरह की परेशानी का सामना नहीं करना पड़ता है गनपती बप्पा की आराधना करने से सभी दुखदर खत्म हो जाते हैं इसके अलावा अपने घर में गनेश जी की मूर्थी को विराजमान करना भी शुब होता है खास तौर पर गणेश चतूर्थी के दिन जो लोग अपने घर में भगवान गणेश की मूर्ती लाते हैं उनकी सभी परिशानियों का अंत हो जाता है आमतोर पर गणेश चतूर्थी के शुप दिन लोग मिट्टी से बनी गणपती जी की मूर्ती लाते हैं लेकिन आज हम आपको एक ऐसी चीज के बारे में बताने जा रहे हैं जिससे आप आसानी से घर पर ही गणेश जी की मूर्ती बना सकते हैं इससे आपको भगवान गणेश की तो विशेश के पर प्राप्त होगी ही साथ ही धन की देवी मा लक्षमी भी आपसे प्रसन रहेंगी जिसका सीधा असर आपकी आर्थिक इस्थिती पर परेगा तो चलिए जानते हैं उस खास चीज के बारे में वैदिक पंचांग के अनुसार इस बार गणेश चतूर्थी पर का आरब भात्रपद मास की चतूर्थी तीथी यानि की साथ सितंबर से हो रहा है जिसका समापन अनंत चतूर्दशी के दिन 17 सितंबर को होगा गणेश चतूर्थी के दिन लोग अपने घर में गणेश जी की मूर्ती लेकर आते हैं और 10 दिन बाद अनंत चतूर्दशी के मौके पर विसर्जन करते हैं वही धार्मिक मानिता के अनुसार हल्दी में धन की देवी मा लक्षमी का वास होता है ऐसे में यदि आप अपने घर में हल्दी से बने गनेश जी लेकर आते हैं तो इस से आपको गणपती बफ़ा के साथ साथ माता लक्षमी की भी विशेश कृपा प्राप्त होगी माना जाता है कि जिन लोगों के उपर माता लक्षमी की विशेश क्रीपा रहती है उन्हें कभी भी पैसों की कमी का सामना नहीं करना पड़ता है इसके अलावा घर परिवार में सुख शांती बनी रहती है इसके अलावा हल्दी से बनाई गई गणपती बप्पा की मूर्थी इको फ्रेंडली होती है जिससे पर्लावरन को नुकसान नहीं होगा वास्तु शास्त्र में बताया है कि भगवान गणेश की मूर्थी के लिए उत्तर पुर्व दिशा सबसे उचित होती है इस दिशा में मूर्थी की इस्थापना करने से वास्तु दोश नहीं लगता है और परिवार में सदा खुशाली बनी रहती है घर में सदा गणेश जी की बैठी होई मुद्रावाली मूर्ती की इस्थापना करनी चाहिए गनेश जी की सूर उत्तर दिशा की तरफ होनी चाहिए ऐसी मूर्ती की पूजा करने से साधक को मनोवांशित पल की प्राप्ती होती है